दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बिल्कुल सस्ती फेरनेस क्रीम जो कि आपको 40-50 रुपे में इजले आसनी से मिल जाएगी काफी ज़्यादा डिमांडेड है वीडियो को पूरा देखियेगा बिल्कुल नेचल इंगरेंट दोर तायार किये गई है रिजल्ट कैसा रहता है यूज करें या ना करें कम्प्लिट देखियेगा वीडियो को नेम नेम फिर ने स्करिम के बारे मैं जानने वाले हैं, जो कि काफी ज़यादा डिमांडेड में मार्केट में दोस्तो इस क्रीम की काफ़ी ज़ादा डिमांड थी तो यह वीडियो काफ़ी ज़ादा इम्पोर्टेंट होने वाले इसकी 45 उर्पे का सबस्का प्राइजिंग रहता है जो की 50 क्राम की पेकेजिंग इसकी रहती है उसका दोस्तों इसके अंदर काफी अच्छे इंगरेंट यूज किया जाते हैं जो कि लैमन और नीम इसके अलावा इसके अंदर तुलसी का भी यूज किया जाता है और जो इसकी दूसरी पेकेजिंग उसमें नीम और यानि लीम यानि नीम का यूज किया जाता है और साथ में लैमन यानि नीबू का यूज किया जाता है तो क्रीम काफी चिया फेरनेस क्रीम है हरवाल इंगरेंट दौरार तयार की गई है और भी काफी अच्छे इंगरेंट इसके अंदर यूज किया जाते हैं जो कि काफी सेप होते हैं हमारी स्किन के लिए अब दोस्तों बात करते हैं इसको यूज कौन कौन कर सकता है खास तोर पर गर्ल्स के लिए डिजान किया गया है वहनी ओमेंस इसको यूज कर सकती है और मेंस के लिए क्रीम नहीं है गाइज मैं आपको पहले ही बता देता हूँ और ये एक फिरनेस केरीम है दोस्तों जो की काफी सस्ती है आप इसको यूज करते हैं डेली तो आपके स्कीन में एक अच्छा निखार दिखाई देता है एक सब्ता यूज करने पर और ये स्कीन को गलॉइंग खुपसुद बनाने के लिए मदद करती है साथ में हलके फुलके डाक स्पोट को भी कम कर देती है तो काफी अच्छी क्रीम है और रिजल्ट अगर बात करें तो 15-20 तिन में इसके काफी अच्छी रिजल्ट देखने को मिलते हैं एक ऐसी क्रीम में जिसको आप लंबा भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसके अलावा आप पाल्टी वाटी के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं क्योंकि इसके रिजल्ट आपको काफी अच्छे दिखते हैं जो बाकी की क्रीमे हैं उनके मुकाबले और यह इसकी में दिखाई भी नहीं देती है जैसे फेरलबली वगेरा की तरह आपको इस पर दिखाई नहीं देती है यह काफी अच्छी क्रीम है आप इसको हलके आतों से जैसे ही रब करते हैं इसके अच्छे से आपकी स्कीन में यह चमक परदान करती है गलोइंग खुबसूद बनाती है तो तुरंत निखार लाने के लिए भी काफी अच्छी क्रीम है इसका यह आप यूज कर सकती है अब इसका रिजल्ट तो मैंने आपको बता दिया साइड इपक्त बत कर तो हलकी सी एरिटिशन जलन खुजली मैसूस हो सकती है इससे साइड इपक्त इसके देखने को मिल सकते है वीडियो से लोगे तो वीडियो को लाइक शेर करें